नमस्कार, आप देख रहे हैं news 24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार को बहुत बड़ा झटका लगा है। जी हां, बात कर रहे हैं rjd सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने एक चौंकाने वाली बात लाई है सामने। जी हां, जिस तरीके से 2025 विधानसभा का जो चुनाव होने वाला है उस बीच अगर बात कर ले तो इस बार राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने बड़ा खेल दाव पेच कस दिया है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव ने इस बार एमवाय समीकरण, लगातार एमवाय समीकरण की जिक्र राजद करती आई है, लेकिन इस बार कुशवाहा पे उम्मीद जता रही है, कुशवाहा पे भरोसा जता रही है। वाकई इस बार क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ नया खेल होने वाला है, मैं आपको वीडियो में साझा करने जा रही हूं, तो वीडियो पर बने रहिएगा। लालू प्रसाद यादव का जो खेल है वो जरूर सुनिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार को पता भी नहीं चला और लालू ने बड़ा खेल कर दिया। ये पढ़-, पढ़कर आप थोड़ा चौंकेंगे, लेकिन पिछले दो दिन के घटनाक्रम ने बड़ा इशारा कर दिया है। हाल ही में संपन्न लोकसभा चुनाव में कई सीटों पर मुस्लिम यादव वोट बैंक के खिसकने की आहट के बाद राजद ने अब रणनीति में बदलाव का मन बना लिया है। पिछले दो दिन की समीक्षा बैठक के बाद यह स्पष्ट हो गया है कि कई सीटों पर आपसी खींचतान के कारण राजद को आशा के अनुरूप सफलता नहीं मिली। राजद की समीक्षा बैठक में यह बात सामने आई है कि नवादा, उजियारपुर, अररिया, पूर्णिया और सिवान जैसी कई सीटों पर पार्टी के वोट बैंक में विरोधी सेंध लगाने में कामयाब हो गए हैं। समीक्षा बैठक में पार्टी ने सर्वसम्मति से अभय कुशवाहा को लोकसभा से संसदीय दल का नेता भी चुना है। कुशवाहा इस बार औरंगाबाद लोकसभा सीट से जीते हैं। जहानाबाद लोकसभा से नवनिर्वाचित सांसद सुरेंद्र यादव को लोकसभा में मुख्य सचेतक बनाया गया है, जबकि राज्यसभा में फयाज अहमद को मुख्य सचेतक के रूप में चुनकर राजद ने साफ संकेत दिया है कि उसकी नजर एमवाई के साथ के पर भी है। आपको बताते चले, लोकसभा चुनाव में भी राजद ने कुशवाहा वोट को साधने के लिए कुशवाहा जाति से आने वाले सात प्रत्याशियों को मैदान में उतारा था। कई सीटों पर इसका लाभ भी महागठबंधन को मिला। इस बीच संसदीय दल के नेता पद पर अभय कुशवाहा के चयन को राजद के आधार विस्तार का प्रयास माना जा रहा है। इसके पीछे एक वजह परिवारवाद के आरोपों तफा भी जवाब देना है। दरअसल पहले कयास लगाए जा रहे थे कि संसदीय दल के नेता के तौर पर लालू प्रसाद यादव की बेटी मीसा भारती को चुना जाएगा, जो पाटलिपुत्र से सांसद बनी है। उधर राज्य के अभय कुशवाहा के अलावा भाकपा माले के राजाराम सिंह की भी जीत हो गई है। दूसरी तरफ एनडीए के बड़े नेता उपेंद्र कुशवाहा चुनाव हार गए हैं।
लोकसभा में राजद की ओर से किया गया यह प्रयोग सफल माना गया। आपको बताते चले, अब अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव में इसे विस्तार देने के प्रयास के रूप में अभय कुशवाहा के चयन को देखा जा रहा है। कुशवाहा तीन महीने पहले ही राजद में शामिल हुए थे। राजनीति के जानकार अजय कुमार भी कहते हैं कि बिहार में कुशवाहा की आबादी चार प्रतिशत से अधिक है। भाजपा ने सम्राट चौधरी को प्रदेश की ज़िम्मेदारी देकर इसी वोट बैंक पर फोकस करने के संकेत दिए थे। चुनाव नतीजे ने संकेत दिया है कि कुशवाहा समाज में राजद को लेकर सोच बदल रही है। राजद अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव को इस बार के नतीजों के बाद लगता है कि थोड़ा तवज्जो देकर और मेहनत कर कुशवाहा समाज को वे अपने साथ जोड़ सकते हैं। यही कारण है कुछ दिन पहले ही राजद में आए अभय कुशवाहा को पार्टी ने बड़ी ज़िम्मेदारी दे दी थी। इधर राजद के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने जाति की राजनीति को सिरे से नकारते हुए कहा है कि राजद जाति के नहीं जमात की राजनीति करती है, गरीबों के हक की लड़ाई लड़ती है। कुशवाहा को संसदीय दल का नेता बनाया गया, इसमें किसी को क्या परेशानी हो सकती है। उल्लेखनीय है कि लोकसभा चुनाव में तेईस सीटों पर चुनाव लड़ने वाली राजद केवल चार सीटें जीत पाई। हालाँकि 2019 के मुकाबले इस बार के परिणाम को अच्छा कहा जा सकता है, क्योंकि तब उसे एक भी सीट नहीं मिली थी। राजद को इस चुनाव में बाईस दशमलव चौदह फ़ीसद वोट मिले, जबकि 2019 में पंद्रह दशमलव सात फ़ीसदी वोट मिले थे। तो जैसा कि आपने सुना, नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पता भी नहीं चला। लालू प्रसाद यादव ने 2025 का नया खेल खेल दिया, नया प्लान चल दिया। आपको वहीं पर बता दें कि जिस तरीके से इस बार राजद को चार सीटें मिली है 2019 की बात कर ले तो उस टाइम पे शून्य पर रह गया था राजद। वहीं पर अब बात कर लेते हैं कि बड़ा खेल होने वाला है। जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव डटे हुए हैं, तेजस्वी यादव लगातार सोचे जा रहे हैं, कई उम्मीद लेकर के इस बार खरे उतर चुके हैं तेजस्वी यादव। अब बात कर लेते हैं कि इस बार एमवाई समीकरण को छोड़कर कुशवाहा की तरफ़ बढ़ रहे हैं राजद। इन लोगों का कहना है कि ज़्यादा प्रतिशत है कुशवाहा का तो कहीं ना कहीं फ़ायदा मिल सकता है। अब ये चौंकाने वाली बात सामने आ रही है कि कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार को झटका लगने वाला है। जी हाँ, लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव के इस प्लान को लेकर आप लोगों का क्या कहना है? आखिर विधानसभा 2025 के चुनाव में क्या कुछ बड़ा खेल होने वाला है, कमेंट में जरूर लिखिएगा। फ़िलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए news24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।